नमस्कार मैं हूँ जैनिश मसी और आपका स्वागत है पब्लिकेशन यूस में वक्त है राजस्थान की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का पहली खबर के ओर आपको लेकर चलते हैं राजस्थान में भाजपा की सरकार आते ही बड़ा एक्शन ले लिया गया है भजनलाल शर्मा सरकार के नेतरित्व में राज़े के लगभग 72 आईयस और 121 आरेयस के अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है कार्मिक विभाग नहीं आदेश जारी क्या है कार्मिक विभाग के आदेश के अनुसा लगभग 32 जिलो के कलेक्टर बदले गए हैं अगली खबर के और आपको लेकर चलते हैं बता दें राजस्थान में कोटा जंक्शन के पास जोधपुर भोपाल पैसेंजर ट्रेन के दो डिब्बे पटरी से उतर गए इस घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है सूचना मिलते ही बचावकर्मी बचावकारे के लिए पहुँच गए हैं इसी के साथ घटना स्थल पर बचावकारे जारी है वहीं आसपास के इलाके में च्वेन के पटरी उतरने घटना मिलते ही काफी भीर जमा हो गई अगली खबर के और आपको लेकर चलते हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मूदी और केंद्रे ग्रह मंत्री अमिश शाह के 58 वे कारेक्रम में भाग लेने के लिए जैपूर दोरे पर हैं प्यम और ग्रह मंत्री के आगमन को लेकर सुरक्षा बढ़ा दी गई है प्यम मोदी दिनांग 5-7 जनवरी कुजैपूर के राजस्तान इंटरनेशनल सेंटर में पुलिस महानिदेशकों और महानिरी शकों के तीन दिवसे वाशिक अखिल भारते सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजस्तान दोरे पर हैं अगली खबर के और बढ़ते हैं राजस्तान के बिकानेर और सीकार में पारा जमाव बिंदू तक पहुँच चुका है दोनों ही जिलों में जबरदस्त शीत लहर चल रही है ठंड के चलते यहां जन जीवन ठप हो गया है यहां किसानों के लिए भी परेशानी खड़ी हो च